microsoft का एक काफ़ी पुराना टूल है जो कि उसके पावर यूजर्स को टारगेट करता है और वो टूल में काफ़ी यूजफुल Features है। तो वो टूल का नाम है यहाँ पर Microsoft powertoy, जो कि काफ़ी यूजफुल फीचर है। आपको इसमें बहुत सारे टूल्स देखने को मिल जाएंगे जो कि आपको यूज़ करने में काफ़ी cool लगेंगे और आपके जो विंडोज़ एक्सपीरियंस है उसको काफ़ी इजी बना देंगे और काफ़ी यूजफुल इसमें आपको बहुत सारे टूल्स देखने को मिल जाएंगे। तो आज हम इस वीडियो में उन्हीं सारे टूल्स का एक वन बाय वन देखेंगे और उनका यूजेस देखेंगे, उनको कैसे यूज़ करते हैं, आपको कहाँ पे वो यूजफुल आएंगे। तो बिना किसी देरी का आज का वीडियो शुरू करते हैं। इस एप्लीकेशन को डाउनलोड करने के लिए आप इसके microsoft के प्ले स्टोर पर भी इसे डाउनलोड कर सकते हो। तो मैं यहाँ पर microsoft स्टोर पे जाके यहाँ पे powertoy करके सर्च करता हूँ। तो यहाँ पे powertoy सर्च करने के बाद में जो पहला ये ऐप देख सकते हो, यहाँ पे इसका सिंबल ऐसा कुछ दिखता है। तो यहाँ पे आप इसको डायरेक्टली इससे यहाँ से भी इंस्टॉल कर सकते हो। मेरे पीसी में ये ऑलरेडी इंस्टॉल्ड है तो यहाँ पे ये इंस्टॉल दिखा रहा है। अगर आपको इसे क्रोम या फिर किसी ब्राउजर से डाउनलोड करना है तो वहाँ पे से भी आप डाउनलोड कर सकते हो। powertoy करके आपको सर्च करना है तो पहला वेबसाइट तो यहाँ पे आपको microsoft स्टोर का दिख जाएगा, दूसरा आपको गिटहब का दिख जाएगा। गिटहब से भी आप डाउनलोड कर सकते हो इसे। तो यहाँ मेरे पीसी में ऑलरेडी इंस्टॉल्ड है तो मैं इसे आपको ओपन करके दिखाता हूँ। तो ये इसका होम पेज ऐसा कुछ दिखता है। तो यहाँ से आप इसको अपडेट के लिए चेक कर सकते हो और आपको जब आपका विंडो शुरू हो तभी ये भी शुरू हो तो यहाँ से आप उसको ऑन या ऑफ कर सकते हो। मैं तो बोलता हूँ उसको ऑन रखे तो आप जैसे ही आपका विंडो शुरू करे तो ये भी ऑन हो जाए। तो सबसे पहला फीचर है always on top. तो इसमें क्या होता है, आप जैसे भी कोई भी विंडोज है आपका कुछ भी आप ऐप वगैरह यूज कर सकते हो। लाइक यहाँ पे मैं नोटपैड ओपन करता हूँ और यहाँ पे इसके ऊपर जो यहाँ पे शॉर्टकट दिया है विंडोज कंट्रोल और टी, तो जैसे मैं क्लिक करता हूँ तो ये मेरा जो नोटपैड है वो यहाँ पे पिन हो जाएगा। तो मैं कुछ भी दूसरी विंडोज़ वगैरह ओपन करूँगा तो ये हमेशा टॉप पे ही रहेगा। तो इससे क्या यूजफुल होता है, जैसे कि आप कोई काम कर रहे हो, आपको वो विंडोज़ एकदम टॉप पे चाहिए तो ये आप ऐसे यूज कर सकते हो। जैसे कि आप कैलकुलेटर यूज करते हो तो कैलकुलेशन के लिए तो ये हमेशा टॉप पे ही रहेगा और आपके बैकग्राउंड में आपका माइक्रोसॉफ्ट वर्ड वगैरह है वो चल जाएगा। तो ऐसे ही आपको यूजफुल रहेगा। और यहाँ पे आपको इसकी सेटिंग्स भी देखने को मिल जाएंगी, जैसे कि इसका बॉर्डर लाइन है वो सब कुछ आप सेट कर सकते हो। Awake में आपको इसे ऑन करना है। तो Awake में इसमें क्या होता है कि आप समझो कोई डाटा ट्रांसफर कर रहे हो तो वहाँ पर आपको ये काफ़ी यूजफुल देगा। तो डाटा ट्रांसफर में कैसा होता है कि आपका पीसी में सेटिंग चालू रहता है कि आपका पीसी 10 मिनट या फिर 15 मिनट के बाद में ऑफ हो जाए। तो यहाँ पे आप इसको ऑन करके रखोगे ना, कीप स्क्रीन ऑन, तो आपका जो स्क्रीन का लाइट है वो डिम नहीं होगा, आपका स्क्रीन ऑन ही रहेगा। तो जैसे कि आपका वर्क है वो वैसे ही चलता रहेगा। टूल है यहाँ पर Color Picker का। तो Color Picker में जैसे आप विंडोज शिफ्ट और सी आप क्लिक करोगे अपने कीबोर्ड से तो यहाँ पे ये जो टूल है वो एक्टिवेट हो जाएगा। और जैसे आप अपने कर्सर को कहीं कौन से भी कलर के ऊपर लेके जाओगे तो वो कलर ये पिक कर लेगा। और आप जैसे क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपको पूरा उसका जो कोड है वो दे देगा। तो आप यहाँ से आपको इस कॉपी कर सकते हो और आप फोटोशॉप वगैरह यूज करते हो तो वहाँ पे आपको Color Picker की यहाँ पे काफ़ी ये यूजफुल हो जाएगा ये फीचर। टूल है यहाँ पर FancyZones. तो फैंसी जोन में क्या होता है, आपके आपको डेस्कटॉप पे आपको अपने जो भी बहुत सारे टैब्स वगैरह हैं, ऐप्स है, उनको आपको एक जगह ऑर्गेनाइज करके रखना है। तो आप इस टूल को यूज कर सकते हो। तो यहाँ पे आपको ऑलरेडी बहुत सारे जो टेम्पलेट्स है वो दिख जाएंगे, आप टेम्पलेट क्रिएट भी कर सकते हो खुद की। तो यहाँ पे आप देख सकते हो जैसे कि मैं इनको कस्टमाइज कर सकता हूँ। यहाँ पे आपको बहुत सारे कस्टमाइज के ऑप्शन मिलते हैं। एक टैब में आपको कितने विंडोज चाहिए पूरे आपके डेस्कटॉप पे। तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये टेम्पलेट है, ये टेम्पलेट में ये जो मेरे विंडोज है सारे मैं उनको ऐसे एडजस्ट करके यहाँ पे सारे विंडोज को मैं वर्क करवा सकता हूँ। तो ये ऐसे कुछ काम करता है ये वाला टूल। नेक्स्ट यहाँ पर है File Locksmith का। तो File Locksmith में आप कोई भी आपका फाइल वगैरह है आप उस पर राइट क्लिक करोगे तो यहाँ पे दिख जाएगा व्हाट्स यूजिंग दिस फाइल। तो इसमें क्या होता है कि आपके जो फाइल ओपन है, फाइल आपके बैकग्राउंड में कुछ भी चीज़ को एक्सेस कर रही है तो वो क्या क्या एक्सेस कर रही है वो आपको यहाँ पे दिखाता है। Host File Editor का, तो आप जैसे इसे ओपन करोगे तो ये क्या करता है, आपके जो पीसी में जो भी आप जो वेबसाइट है उसे आप ब्लॉक करना चाहते हो तो आपके पीसी में वो वेबसाइट ना वर्क करे तो आप उससे इसे ब्लॉक कर सकते हो। तो आपको जो भी वेबसाइट है उसको यूआरएल कॉपी कर लेना और यहाँ पे होस्ट में पेस्ट कर देना है और उसको जो भी स्लैश वगैरह है वो निकाल देना, बस W W dot YouTube dot com ऐसा रखना है। और ये एड्रेस में जो ये है one two seven dot zero dot one यही आपको रखना अगर आपको उसे ब्लॉक करना है। मैं यहाँ पे ऑन कर देता हूँ और आप देख सकते हो जैसे मैं यूट्यूब ओपन करता हूँ यहाँ पे तो जो वो मेरी वेबसाइट है वो यहाँ पे नहीं वर्क कर रही है, बिल्कुल भी वर्क नहीं करेगी। तो और मैं जैसे ही उसको यहाँ से ऑफ कर देता हूँ इसे तो ये जो मेरी वेबसाइट है वो वर्क करना शुरू कर देगी। नेक्स्ट टूल है यहाँ पे Image Resizer का। तो इसमें आप जो विंडोज़ में आपके जो भी फोटोज़ रहते हैं उनको आप रिसाइज कर सकते हो। यहाँ पे आप, आप खुद का टेम्पलेट भी क्रिएट कर सकते हो। ऑलरेडी यहाँ पे थंबनेल्स दिए हुए हैं, जो भी आपको सारा उसका जेपीजी का फॉर्मेट रखना है, उसका जो भी क्वालिटी है वो सब कुछ यहाँ से आप सेट कर सकते हो। तो मैं आपको एग्जाम्पल के तौर पर दिखाता हूँ कि मेरे पीसी में यहाँ पे जो फोटोज़ है उनको एक फ़ोटो को रिसाइज करके दिखाऊंगा। तो ये फोटो को मैं रिसाइज करूँगा यहाँ पे। अब जैसे ही राइट क्लिक करोगे तो आपको ऑप्शन दिख जाएगा रिसाइज इमेज का। तो यहाँ पे आप जो भी सेटिंग आपके रिक्वायर के अनुसार वो कर सकते हो। तो मैंने ये देखो आपको साइज़ दिखाता हूँ, ये ओरिजिनल फाइल है जिसका साइज़ देख सकते हो आप nineteen twenty into ten eighty pixel है। और यहाँ पे जो स्मॉल की है मैंने कंप्रेस किया है, साइज रिसाइज किया है, उसका आप देख सकते हो कम हो गया है। तो ऐसे कुछ ये काम करता है। नेक्स्ट यहाँ पर Keyboard Manager का है। तो Keyboard Manager में क्या होता है, आप, आप जो भी कीबोर्ड की कीज़ है उनको आप कस्टमाइज कर सकते हो। और नेक्स्ट है यहाँ पर Mouse Utilities का। माउस यूटिलिटीज में आपको बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे, तो आप यहाँ पे चेक कर सकते हो। जैसे ही आप अपने कीबोर्ड का कंट्रोल दो बार क्लिक करते हो तो यहाँ पे आपका जो माउस का कर्सर है वो हाईलाइट होके आ जाएगा, जैसे कि आपको काफ़ी यूजफुल होगा। तो यहाँ पर power rename का ये भी काफ़ी यूजफुल फीचर है, आपको काफ़ी यूज में आएगा ये फीचर। तो आप देख सकते हो यहाँ पे आपको काफ़ी सारे यहाँ पे इसके सेटिंग्स देखने को मिल जाएंगे। यहाँ पे डिफॉल्ट रहने देना इनको। तो यहाँ पे ये सारे फोटोज है, इनको मैं एक साथ पूरा रीनेम करूंगा। तो आपको राइट क्लिक करना है, power rename का ऑप्शन दिख जाएगा, वो करना है। आपको जो भी फाइल्स को रीनेम करना आप सेलेक्ट कर सकते हो, सेलेक्ट ऑल भी कर सकते हो। तो ऊपर यहाँ पे आपके जो भी जो फाइल का नाम है यहाँ पर देख सकते हो फोर के लिखा हुआ है, तो वो मैं सर्च कर देता हूँ और नीचे वो फोर के को मुझे किस नाम से रिप्लेस करना है वो डाल देता हूँ यहाँ पे। तो वॉलपेपर से मुझे रिप्लेस करना, तो आप देख सकते हो जहाँ पे भी फोर के लिखा है वो यहाँ पर रीनेम हो चुका है पावर वॉलपेपर से।
और जो भी आपको सेटिंग्स है यहाँ पे देख सकते हो, उसका एक्सटेंशन भी चेंज कर सकते हो। और यहाँ पे जो उसका अल्फ़ाबेट का टेक्स्ट फॉर्मेटिंग है वो भी चेक कर सकते हो, कैपिटल स्मॉल वो सब। और यहाँ पे आप जैसे अप्लाई करोगे नेम है वो रीनेम होके चेंज हो जाएगा यहाँ पर। यहाँ पर powertoy Run का, powertoy Run में आपके कीबोर्ड पे जैसे ही आप एल्ट और स्पेस को क्लिक करते हो तो आपको एक सर्च बार ओपन हो जाएगा। तो आप जो भी आपके विंडोज़ में जो एप्लीकेशन फाइल्स वगैरह है, क्रोम से भी आप डायरेक्टली यहाँ से सर्च कर सकते हो। आप इसको एल्ट और स्पेस जैसे ही क्लिक करोगे कहीं पे भी आपके डेस्कटॉप पे कौन से भी ऐप को तो डायरेक्टली ओपन हो जाएगा और आप कोई भी फाइल को यहाँ से सर्च करके उसे ओपन कर सकते हो, जो कि काफ़ी यूजफुल फीचर रहता है। आपको कुछ भी फाइल को सर्च करने में काफ़ी ईजी हो जाएगा यहाँ पर। नेक्स्ट है यहाँ पर Screen Ruler का। तो Screen Ruler का आप जैसे अपने कीबोर्ड पर विंडो शिफ्ट एम क्लिक करोगे तो यहाँ पे कुछ टूल ओपन हो जाएगा। तो आप जैसे यहाँ पे स्क्वायर प्लस हॉरिजॉन्टल वर्टिकल जो भी है वो आप ले सकते हो। तो यहाँ पे जो भी आप कोई भी यहाँ पे आपके कर्सर को यहाँ पे लेके जाओगे तो उसका पूरा साइज़ वगैरह दिखा देगा। आप फोटोशॉप यूज़ करते हो तो आपको साइज़ डिफाइन करने में काफ़ी ईजी हो जाएगा। नेक्स्ट टूल है यहाँ पर Text Extractor का। ये स्टूडेंट के लिए, वर्किंग प्रोफेशनल्स के लिए काफ़ी यूजफुल फीचर है। आप अपने कीबोर्ड पर विंडोज शिफ्ट टी जैसे ही क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपका स्क्रीन पर एक कर्सर आ जाएगा और आपको जो भी टेक्स्ट एक्सट्रैक्ट करना है उस टेक्स्ट के ऊपर जाके आप ऐसे क्रॉप कर सकते हो उसको और वो टेक्स्ट आपके स्क्रीन कीबोर्ड में कॉपी हो जाएगा। और यहाँ पे देख सकते हो मैं यहाँ पे नोटपैड में आपको टेक्स्ट को पेस्ट करके दिखा देता हूँ। और आप इसको कहीं पे भी यूज़ कर सकते हो। आप क्रोम पे जैसे कि कोई साइट्स वगैरह रहती हैं जो जहाँ पर आप अपने टेक्स्ट को कॉपी नहीं कर सकते तो वहाँ से आपको काफ़ी यूजफुल रहेगा। आपके स्क्रीन पर जो भी आपको टेक्स्ट दिखेगा आप उसको वहाँ से डायरेक्टली कॉपी कर सकते हो। जैसे कि देख सकते हो मैं यहाँ यहाँ पर ये कॉपी पेस्ट कर दिया डायरेक्टली, जो कि ये स्टूडेंट के लिए सबके लिए काफ़ी यूज़फुल फीचर रहेगा, आपको ज़रूर यूज़ करना चाहिए ये। और नेक्स्ट ऑप्शन है यहाँ पर video conference mute. Video conference mute में क्या होता है, कोई भी मीटिंग करते रहते हो तो आपका माइक और कैमरा उसे आप ऑफ करने के लिए यहाँ पे आपको शॉर्टकट कीज दी है। तो आप जैसे ही शॉर्टकट कीज को क्लिक करोगे जो आपका माइक और कैमरा है वो म्यूट हो जाएंगे। ये powertoy के सारे टूल्स थे, आपको कैसे लगे आप कमेंट डाउन करके बताना आपको कौन सा टूल अच्छा लगा। अगर आपको कौन सा टूल समझ में नहीं आया क्या काम करता है कैसे यूज़ करते हैं तो आप इसको डायरेक्टली आप रीड कर सकते हो उसकी वेबसाइट पे। आप, आप जैसे ही कोई टूल ओपन करते हो तो वो सारे टूल के यहाँ पे आपको ऊपर दिख जाएगा लर्न मोर करके, तो आपको सारे टूल्स में ये वाला ऑप्शन दिख जाएगा। तो आप जैसे ही उस टूल इस लिंक पे क्लिक करोगे तो आपको ब्राउज़र में ओपन हो जाएगा और यहाँ पर उसकी वेबसाइट ऑफिशियल, वहाँ पे आपको उसका पूरा यूजेस, इसका फीचर सब कुछ बता देगा, ये कैसे यूज़ करता है, इस, आपको इसे कैसे यूज़ करना है, किस काम में आता है, वो सब कुछ आपको यहाँ पर इस वेबसाइट पे बता देगा। ये powertoy आपके बैकग्राउंड में रन होता रहता है। आप, आप इसे अपने जो भी मोर ऐप्स है विंडोज़ के टास्क बार में वहाँ से आप देख सकते हो। तो आप इसको यहाँ से एग्जिट कर दोगे तो आप जो भी शॉर्टकट वगैरह डालोगे तो वो वर्क नहीं करेंगे, तो आपको इसे बैकग्राउंड में रन होने देना है तो ही वो सारे कमेंट्स है वो काम करेंगे यहाँ पर। के वीडियो में इतना ही। आपको कौन सा टूल इस एप्लीकेशन का अच्छा लगा कमेंट डाउन करके ज़रूर बताना। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो अपने फ्रेंड्स के साथ में शेयर करना और वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। नेक्स्ट वीडियो आपको किस टॉपिक के ऊपर चाहिए आप कमेंट्स में बता सकते हो, मैं उस टॉपिक के ऊपर आपको वीडियो बना के दे दूंगा। Thank you.